पहली बार आप रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से मिले तो वो क्या किस्सा है, कैसे मिले आप, कहाँ मिले?
आप बिलीव नहीं करोगे, मैं उन्हें India में ही मिला था।
कि बहुत सारे लोगों से मिले। आपने किसके किसके लिए यहाँ पर कौन कौन क्लाइंट रहा है आपका रूस में?
I have, मैंने आठ प्रेसिडेंट के लिए सूट बनाए यहीं पे, प्राइम मिनिस्टर बहुतों के लिए बनाए, श्री नरेंद्र मोदी जी के लिए भी कपड़े बनाने का हमें अवसर मिला जब 2008 में वो आए थे यहाँ पे।
जब आपके बहुत सारे क्लाइंट्स रहे हैं तो कुछ ऐसे नाम बताइए जो इस इस वक्त मौजूदा राजनीति के परिप्रेक्ष्य में बड़े ही आ, वो सही नाम।
रशियन के फॉरेन मिनिस्टर हैं सर्गेई लावरोव, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं mister Mishustin. So at present ये बहुत बड़े नाम है।
ये पहले ऐसे भारतीय हैं जिनको जो यहाँ का रेजिडेंट मिला वो प्रोटोकॉल के से बाहर जाकर मिला, वरना यहाँ पर जो नियम है वो ये है कि अगर आप किसी रशियन से शादी करते हैं तभी जाकर आपको यहाँ की जो है वो रेजिडेंसी मिलती है। आपको कैसे मिल गया? आपके लिए ये सब कुछ कितना आसान और कितना मुश्किल रहा?
नहीं, I think अगर मैं सोचूं तो मैं पहला हिंदुस्तानी हूँ जिसे रशियन पासपोर्ट मिला है बिगर रशियन वाइफ।
रेड स्क्वायर यहाँ का जो दिल है वहाँ पर आपकी दुकान है इंपीरियल टेलरिंग शॉप, ये कैसे मिल गई? क्या इसके लिए बहुत जुगाड़ लगाना पड़ा या क्या कहानी थी? कैसे ये यहाँ पर इस जगह पर दुकान खोलना एक भारतीय के लिए ये बहुत बड़ा चैलेंज है। नमस्कार, मैं अजीत हूँ और मेरे साथ इस वक्त एक ऐसे भारतीय नागरिक हैं जो भारत के नहीं रहे बल्कि अब तो रूस के हो गए हैं। लेकिन जब वो साल 1990 में मॉस्को आए तो महज पॉकेट में 300 डॉलर था, 1990 की बात है, और आज इनका नाम ही आपको मॉस्को में काफ़ी है। हमारे साथ Sammy कोटवानी जी हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका Bharat Tak पर। क्योंकि आपका सफ़र बड़ा दिलचस्प रहा है तो मुझे ये बताइए कि आखिर 300 डॉलर 1990 में लेकर आप जब मॉस्को आए तो क्या सोचा था? इतना बड़ा नाम, इतनी बड़ी दुकान, ये सब कुछ हो पाएगा क्या?
मैं जब निकला था मुझे कहा था कि बहुत डिफ़िकल्ट टाइम है, और आज भी मैं जब से बात करता हूँ सब यही कहते हैं कि आज भी डिफ़िकल्ट टाइम है। तो मुझे पता नहीं कि अच्छा टाइम कब होता है, लेकिन जहाँ तक भविष्यवाणी की बात करें तो मेरे स्टार्स कहते हैं कि मेरे दिन अप्रैल से शुरू होने वाले हैं, ये अप्रैल से, तो नेक्स्ट अठारह साल मेरे सबसे अच्छे होने वाले हैं। सो तीन सौ से लेके साढ़े तीन सौ मिलियन तक, अब अगले ढाई साल में साढ़े तीन बिलियन तक डॉलर की बात कर रहे हैं हम।
ये सफ़र कैसे, सब कुछ शुरू कैसे हुआ? क्या पहले से प्लानिंग थी मॉस्को आना है? कैसे हुआ सब कुछ ये?
देखिए, मुझे, मैं टेलरिंग बिजनेस में हूँ तो मुझे कपड़ा बेचना है, तो मैं अफ्रीका में स्टार्ट किए पहले। अफ्रीका के बाद मैं यूरोप में गया। यूरोप में बहुत परेशानी हुई। जर्मनी में मैं कैमरा लगा के घूमता था। फ्रेंच, फ्रांस में गया तो वहाँ पे फ्रेंच बात करनी थी, वो आती नहीं थी। जब मॉस्को में आया ना वो मुझे कुछ समझते थे ना मैं उन्हें समझता था, लेकिन वो जानते थे कि मैं हिंदुस्तानी हूँ। सिर्फ कहते थे बैठो और घर तक छोड़ के जाते थे। तो इस तरह यहाँ पे सफ़र स्टार्ट किए। बहुत इंटरेस्टिंग था, लेकिन आसान तो कुछ भी नहीं है। समय समय सबसे बड़ा बलवान है और टाइम मेक्स डिफरेंस। तो जो भी मैंने अचीव किया एक दिन की बात नहीं है, ये पैंतीस साल की बात है।
क्योंकि जब आपके सफ़र की बात होती है तो लोग कहते हैं कि रेड स्क्वायर यहाँ का जो दिल है, वहाँ पर आपकी दुकान है, इंपीरियल टेलरिंग शॉप। ये कैसे मिल गई? क्या इसके लिए बहुत जुगाड़ लगाना पड़ा या क्या कहानी थी? कैसे ये यहाँ पर इस जगह पर दुकान खोलना एक भारतीय के लिए ये बहुत बड़ा चैलेंज है।
नहीं, आ, मैं यहाँ के नंबर टू जो डेप्यूटी मॉस्को के मेयर के लिए मैं सूट बनाता था, तो उसने मुझे पूछ लिया कि आपकी दुकान कहाँ पे है। तो मैंने कहा सर सच्ची बताइए कि मुझे कितने कपड़े सीने पड़ेंगे तो मैं यहाँ का भाड़ा भर सकूँ। तो उन्होंने कहा कि अगर मैं आपको मदद करूँ तो आप लोगे। और जैसे पापा ने कहा था कि कभी ना नहीं कहते, तो मैंने हाँ कर ली और उन्होंने ये जगह दी और उसके बाद एक हिस्ट्री थी ये। ये मोस्ट प्रॉब्ली टेलरिंग बिजनेस का सबसे बड़ा दुकान है, साढ़े तीन सौ स्क्वायर मीटर, साढ़े तीन हज़ार स्क्वायर फीट का, one of the most luxurious shop है। यहाँ की पेंटिंग बहुत अद्भुत है, सब ओरिजिनल पेंटिंग्स हैं। सो, मैंने जो पढ़ा था कि रीजेंसी लुक में एक शॉप होनी चाहिए, उस तरह से मैंने ये दुकान बनाई है।
यहाँ पर लोग कहते हैं कि तकरीबन महीने का दस लाख से ऊपर भाड़ा है। मतलब क्या करते हैं, कैसे कैसे होता है ये ये सब कुछ? क्योंकि बहुत रेड स्क्वायर अपने आप में, भारत में भी लोग बैठकर रेड स्क्वायर की बात करते हैं, सबसे महंगी जगह है यहाँ पर। ये सब कुछ मैनेज कैसे करते हैं आप?
सर दस लाख नहीं, यहाँ का तीस लाख भाड़ा होता है। आ, सर देखिए, अगर आपके पास अच्छी चीज़ें हैं, अगर आप एक हर एक आदमी को अगर आप आ, हम जिस इंडस्ट्री में हैं, हम हर एक आदमी को पर्सनली देखते हैं, पर्सनली मिलते हैं, तो उनके लिए जो बनाते हैं वो एक्सक्लूसिव ही होता है, one of the best exclusive. और लकली इतने लोगों के लिए हमने माल बनाया कि starting from Africa to East Europe, West Europe, हर एक जगह में माल बनाने के बाद इतना एक्सपीरियंस है कि हम आदमी को देख के ही एक स्कैन कर लेते हैं कि उसके लिए कैसा करना है।
आ, मुझे ये बताइए कि जब आप यहाँ के बहुत सारे लोगों से मिले, आपने किसके किसके लिए यहाँ पर कौन कौन क्लाइंट रहा है आपका रूस में?
आई हैव मैंने आठ प्रेसिडेंट्स के लिए सूट बनाए यहीं पे। uh, प्राइम मिनिस्टर बहुतों के लिए बनाए, श्री नरेंद्र मोदी जी के लिए भी कपड़े बनाने का हमें अवसर मिला जब 2008 में वो आए थे यहाँ पे ऐसे गुजरात चीफ मिनिस्टर, उनका भी इस दुकान में आना हुआ है। सो आप किसी भी मॉस्को में किसी भी अगर कोई अच्छे कपड़े पहने हुए तो उसमें ज़रूर मेरा हाथ है।
अच्छा, बड़े नेता जब आते हैं तो डिस्काउंट मांगते हैं क्या कि अरे हम तो यहाँ के नेता हैं, आपको डिस्काउंट देना होगा हमें?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि हमने किसी भी बड़े नेता को फ़ोन नहीं किया कि आके मुझे कपड़े ले लो, तो वो लोग खुद ही ढूंढ के निकालते हैं, तो डिस्काउंट की तो बात ही नहीं होती है।
बात ही नहीं होती। अब अब क्योंकि जब आपके बहुत सारे क्लाइंट्स रहे हैं तो कुछ ऐसे नाम बताइए जो इस इस वक्त मौजूदा राजनीति के परिप्रेक्ष्य में बड़े ही आ, वो सही नाम हो।
रशियन के फॉरेन मिनिस्टर हैं सर्गेई लावरोव, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं mister Mishustin. So at present ये बहुत बड़े नाम है। ऑलमोस्ट जो रीजन्स के जो बहुत सारे गुबरनातर हैं वो हमारे से ही कपड़े बनाते हैं।
कहते हैं कि जब आप ये पहले ऐसे भारतीय हैं जिनको जो यहाँ का रेजिडेंट मिला वो प्रोटोकॉल के से बाहर जाकर मिला, वरना यहाँ पर जो नियम है वो ये है कि अगर आप किसी रशियन से शादी करते हैं तभी जाकर आपको यहाँ की जो है वो रेजिडेंसी मिलती है। आपको कैसे मिल गया? आपके लिए ये सब कुछ कितना आसान और कितना मुश्किल रहा?
नहीं, I think अगर मैं सोचूं तो मैं पहला हिंदुस्तानी हूँ जिसे रशियन पासपोर्ट मिला है, बिगर रशियन वाइफ। और ये मेहरबानी एंड में जब व्लादिमीर व्लादिमीर पुतिन जब प्रेसिडेंट साहब साइन करते हैं उनके उनके प्रीकास्ट से हमें मिला है।
तो ये कैसे हुआ? मतलब ये कोई इसके लिए भी कोई जैक सोर्स कहते हैं ना कि आप आमतौर पर अपने तंत्र का इस्तेमाल करते हैं, आखिर Sammy कोटवानी पर इतनी मेहरबानी कैसे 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 हो गई?
नहीं, देखिए, ये बहुत पुरानी बात है, 2006 की बात है जब मैंने ये डॉक्यूमेंट्स डाले थे जो टेम्पररी रेसिडेंट परमिट के लिए डाले थे। फिर it took me eight years to get a permanent residentship. Permanent residentship के बाद मैंने रशियन के लिए अप्लाई किया था एंड it went पूरा प्रेसिडेंट एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू सिंक्रोनाइज ही हुआ था, उसके लिए और दो साल लगे, तो मुझे दस साल के बाद रशियन पासपोर्ट मिला था।
अब मुझे बताइए, जब आप पहली बार मौजूदा प्रधान भारत के प्रधानमंत्री से मिले थे, वो किस्सा बताइए, कैसे हुआ, कहाँ मिले, क्या बातचीत हुई?
देखिए, मोदी जी से तो हमारा बहुत टाइम मिलना हुआ। मेरा सबसे बेस्ट एक्सपीरियंस था जब 2009 में चौदह जनवरी को हम सर से मिलने गए थे गांधीनगर में, तो उन्होंने कहा था कि You know क्या कर रहे हो? तो मैं बोला मैं India में हूँ। तो बोले आ जाइए हमारे पास। So I reach 9:45 to his residence, Gandhinagar में पहुंचा। सिक्योरिटी वाले को कहा कि मेरा नाम कोटवानी है, सर ने कहा था कि आज आने के लिए। और दस बज के तीन मिनट में श्री मोदी जी हमारे साथ बैठे थे। और मैं ये, ये मीटिंग नहीं भूलूंगा कि हम तीनों भाई थे। और तब मैंने सर को कहा, सर 2009 का तो इलेक्शन जाने दीजिए, अगले इलेक्शन में आप ही प्राइम मिनिस्टर हो। तब आ, मोदी जी ने कहा था, भाई एक, एक देश संभालना बहुत बड़ी बात है। एंड I still remember, आज संभालने की बात नहीं हो रही, आज तो पूरी दुनिया संभालने की बात हो रही है।
और जब पहली बार आप रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से मिले तो वो क्या किस्सा है, कैसे मिले आप, कहाँ मिले?
आ, आप बिलीव नहीं करोगे, मैं उन्हें India में ही मिला था। आ, जब हम कॉन्फ्रेंस के लिए आए थे तो लकली उस कॉन्फ्रेंस में हम सब राउंड टेबल में बैठे थे। So we are just sitting across each other, एक दूसरे के पीछे, हम एक दूसरे से पीठ दे के बैठे थे। जैसे कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई तो हम उठ के हमने एक दूसरे को पहले, I was the first one to greet him, और जब मैंने उनको हाथ दिया था तो बहुत बहुत जोरदार मजबूती से हमने उसे पकड़ कर कहा था, व्लादिमीर व्लादिमीर, मेरा नाम Sammy kotwani है।
अब क्योंकि आप यहाँ पर हैं और आपके बहुत सारे बड़े-बड़े क्लाइंट्स भी हैं, तो यहाँ पर जब भारतीय समुदाय को लेके चलने की बात होती है तो आप यहाँ के बहुत सारे जो ऑर्गेनाइजेशन हैं उसके अध्यक्ष भी हैं, तो ये चैलेंज नहीं लगता है कि भारतीयों को एक साथ लेकर चलना, उनके बिजनेस को एक्सपैंड करना, आप खुद भी अपने बिजनेस को एक्सपैंड कर रहे हैं, इसमें क्या चैलेंज आता है आपको?
देखिए, हमें ना हर एक चीज़ में कुछ सीखने को मिलता है, अगर आप सीखना चाहे तो। अगर मैंने किसी को मदद की तो उसमें मुझे सीखने पहले मिला है। तो फिर वो इमिग्रेशन की बात हो या कस्टम की बात हो या टैक्सेशन की बात हो, तो आपको ज़रूरी नहीं कि आप ही आप पहले गिरे और कुछ सीखे। हमने सब दूसरे लोग को गिरते हुए देखा है और हमने उनको उठाते हुए देखा है। तो इसमें खुद को भी बहुत कुछ सीखने मिल जाता है। एटलीस्ट वो गलतियाँ मैंने नहीं की है।
वो नहीं किया। आपने एक शब्द का इस्तेमाल किया, टैक्सेशन। वेस्ट में Indians के लिए बिजनेस करना और रूस में Indians के लिए बिजनेस करना, टैक्सेशन के लिहाज से और बिजनेस के लिहाज से कितना फायदेमंद है या, या घाटा है, क्या है?
देखिए, मैं सबको एक बात कहना चाहता हूँ, जब आप रशिया के बारे में सोचते हो तो यहाँ पे सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट किसका है? अमेरिकी मुल्क का है, राइट? अगर उनको मुनाफा नहीं होता तो वो क्यों नहीं कर, उन्होंने क्यों इतना सब पैसे लगाते थे? तो एक एडवर्टाइजमेंट करते हैं जो उनकी मार्केटिंग है, जो रशिया के बारे में सब गलत बताते हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि आप यहाँ पे ना आए। So it's simple like that. अगर उनको सब इतना ही ये गलत मुल्क है, इतना ही सब नुकसान वाली जगह है, यहीं पे सब माफिया है, तो वो सबसे ज़्यादा पैसे क्यों लगाए यहाँ पे? ये क्वेश्चन हर एक हिंदुस्तानी के लिए है। आप अंदर बैठ के देखिए, आज आप टीवी पे जो भी देख रहे हैं वॉर के बारे में देख रही हैं, सुनिए, ऐसा यहाँ पे कुछ भी नहीं है।
आज हमें एक और मौका मिला है हिंदुस्तानियों को। हमारे नाइन्टी से पहले जब सोवियत संघ था, हम यहाँ पे सबसे बड़े बिजनेस पार्टनर थे। आज एक मौका फिर मिला है, हमें फिर से एक नींव मिली है।
चैलेंज क्या होता है जब कोई भारतीय मॉस्को आता है या रूस आता है, उसके लिए बिजनेस जब वो खड़ा करता है तो चैलेंज नहीं आता कि अगर ये भारत से आकर यहाँ पर इतना बड़ा बिजनेस खड़ा कैसे कर लिया। सपोर्ट कैसा होता है लोगों का? क्या वाकई में जिस हम India रशिया फ्रेंडशिप की बात करते हैं वो लोगों में है? सरकार की तरफ से मदद मिलती है, एडमिनिस्ट्रेशन हेल्पफुल होता है यहाँ पर?
सर देखिए, मुझे नहीं लगता है कि चलिए हमारा सौभाग्य है जब से श्री नरेंद्र मोदी आए हैं हमारे देश का बहुत ऊंचा नाम हुआ है, लेकिन रशिया में हमारा नाम हमेशा अच्छा था हिंदुस्तानियों के लिए।
कब से और किस वजह से?
ये तो मैं कहूँगा मिथुन की वजह से या राज कपूर की वजह से यहाँ पे सब आवारा के दीवाने हैं। Jimmy Jimmy is the most famous song, तो उन लोगों ने जो स्टार्ट किया था बहुत बढ़िया था। मैं यहाँ पे आया था सिर्फ मैं इसी वजह से रह गया था कि वो लोग मुझे समझने की कोशिश कर रहे थे।
हेल्प हेल्प कर रहे थे।
हाँ हाँ, समझेंगे तो ही हेल्प करेंगे ना।
हाँ, और क्योंकि जब मैं भी मैं पीछे पिछले एक हफ्ते से यहाँ पर हूँ, मैं देख रहा हूँ हर दूसरा व्यक्ति मिथुन चक्रवर्ती के बारे में बात करता है। हर दूसरा व्यक्ति जब मुझसे मिलता है और वो बिना बताए कहता है कि आप तो India से हैं, वो तस्वीर के लिए बोलता है। तो ये India को लेकर जो छवि है वो बड़ी अद्भुत है।
देखिए, हमारा जो सॉफ्ट पावर है ना, वो रशियन के साथ हम अच्छे घुल मिल गए हैं। हमारा योगा यहाँ पे इतना फेमस है, इतना फेमस है। जब इंटरनेशनल डे ऑफ योगा होता है तो एक जगह पे नहीं होता है, रशिया के हर एक मुल्क में होता है, हर एक बड़ी सिटी में होता है। आप योगा की बात करोगे, अगर अभी इस समय जब से ये स्पेशल ऑपरेशन शुरू हुआ है, हमें पहले सिनेमा घर में सिनेमा थिएटर ही नहीं मिलते थे। जब से स्पेशल ऑपरेशन हुआ है, बॉलीवुड हॉलीवुड फिल्म्स आने बंद हो गए। बॉलीवुड को सबसे बड़ा यहाँ पे लगा है। मेरे ख्याल से पठान मूवी ने यहाँ पे 53 मिलियन डॉलर का सेल किया है, वो भी नॉन डब वर्जन में अभी। सो, कब अद्भुत ऑडियंस है, 300 सिनेमा हमने बताई है पिक्चर।
इतना अद्भुत ऑडियंस है यहाँ पर। और ये सब कुछ क्योंकि जब दू, दूर से लोग रूस को देखते हैं तो कहते हैं कि भाई यहाँ तो सैंक्शन है, यहाँ घाटा होगा, यहाँ पर दबाव है लोगों पर। तो इस तरह का कुछ दबाव महसूस करते हैं भारतीय बिजनेसमैन यहाँ पर?
मेरे ख्याल से सैंक्शन वर्ड आप लोगों को डराने के लिए है, एक एक अजीब सी वर्ड है सैंक्शन। सैंक्शन ऐसा कुछ भी नहीं है। इनके ऊपर कुछ चौदह हज़ार सैंक्शन लगे होंगे या सात हज़ार, उससे क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है।
मतलब भारतीय बिजनेसमैन के लिहाज से रूस एक बेहतर जगह है व्यापार के लिए, उद्योग के लिए?
यस सर, देखिए हमें आगे की सोचनी है, हमें हर एक को एक मार्केट चाहिए। जब आप रशिया के बारे में सोचते हो तो मॉस्को में एक एंट्री पॉइंट है, मॉस्को से आप पूरे रशिया के रीजन्स में जाते हो। रशिया बहुत बड़ी, बहुत बड़ा मुल्क है। उसके बाद आप पूरा रशिया के एसएनके जो सी I S countries में भी आपकी एंट्री हो जाती है। तो यहाँ से शुरुआत है पूरा रशिया और सी I S सेंट्रल एशिया भी पहुँच पाते हैं।
सेंट्रल एशिया भी आप पहुंच पाते हैं। अच्छा, आप जो है भारत और रूस की दोस्ती को, क्योंकि अब आप रूस के नागरिक हैं, आप भारत और रूस की दोस्ती को किस लिहाज से देखते हैं और क्या आने वाले वक्त में जो दोनों देशों के बीच की दोस्ती और व्यापार है वो ऊंचाइयों को छुएगा? क्योंकि वेस्ट लगातार कोशिश कर रहा है भारत को अपनी तरफ खींचने का। तो आप बतौर भारतीय, क्योंकि आप उद्योगपति हैं यहाँ पर, आप बिजनेसमैन हैं, तो आपको क्या लगता है कि क्या होने वाला है आगे आने, आने वाले वक्त में?
देखिए, जैसे हमारे मोदी जी कहते हैं कि मेड इन India होना चाहिए, उसी तरह यहाँ के राष्ट्रपति पुतिन का भी यही मानना है कि सब कुछ मेड इन रशिया होना चाहिए। फार्मा में हमारे इंडियन भाइयों के लिए एक लास्ट अपॉर्चुनिटी है अंदर आने के लिए, बिकॉज वेस्टर्न लोग बहुत जा रहे हैं। I think this is best opportunity for Indian pharma to prove our self. मैंने एक इंटरव्यू में कहा था कि रशिया हमें तेल, गैस, फर्टिलाइज़र्स, कोल देना चाहिए बिकॉज उनके पास ज़्यादा है और हमारे पास फार्मा में बहुत अच्छी एक्सपर्टाइज है, उनको हमसे फार्मा लेना चाहिए। और मीडियम स्केल के जो वर्कर्स हैं, हमारे जो लेबर फोर्स है, ये रशिया के लिए बहुत बड़े गेम चेंजर होने वाले हैं।
और क्योंकि मैं रूस में था तो एक शब्द मैंने सुना, सैंक्शन जो है वो रशिया के लिए अपॉर्चुनिटी है। तो Sammy कोटवानी इस अपॉर्चुनिटी को कैसे देखते हैं?
सर, मैंने जैसे कहा था कि मैं साढ़े तीन सौ मिलियन से साढ़े तीन बिलियन डॉलर की बात कर रहा हूँ, तो अगले ढाई तीन साल में यहाँ पे मैं एक फार्मा क्लस्टर डालने की बात कर रहा हूँ, एक नहीं बल्कि दो, बिकॉज देश बहुत बड़ा है। और इसी तरह बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ हैं हमारे बिजनेसमैन, गारमेंट इंडस्ट्री के लिए एक, एक और अपॉर्चुनिटी है, सबके लिए एक लास्ट अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे अंदर आने की।
भारतीय जितने भी रूस में रहते हैं या फिर जो भी लोग भारत से रूस आते हैं तो आप हमेशा उनके लिए तैयार रहते हैं, लेकिन यहाँ के लोगों को जोड़ना भी अपने आप में एक कला है। अभी हाल ही में आपने देखा होगा Bharat Tak पर कि पैंसठ देशों के लोगों ने यहाँ पर होली खेली और उसमें भारतीयों से ज़्यादा दूसरे मुल्क के लोग थे। तो ये सब कुछ जो यहाँ का भारतीय समुदाय है जिसका नेतृत्व Sammy भाई करते हैं, तो ये सब कुछ वो कर रहा होता है। इस वक्त रूस जो है भारत की तरफ दोस्ती की निगाह से देख रहा है और चाहता है कि भारत और रूस की जो दोस्ती के साथ ही साथ जो व्यापार है उसको और अगले चरण पर लेकर जाया जाए। अजीत सिंह, मॉस्को।